नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल Traders Diary में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं sh Kelkar के ऊपर, जो आप जानी जाते हैं केवा के नाम से। अब ऊपर से 15% के आसपास की गिरावट आ चुकी है sh Kelkar के स्टॉक में। क्या खरीदने के लिए अब ठीक है? आगे चलकर दोस्तों मैं आपको बताऊं, आगे चलकर chemical sector का टॉप multibagger बन सकता है। क्यों? इसके फंडामेंटली आप देख लीजिए, आपको खुद समझ में आ जाएगा कि क्यों ये आगे चल के ये एक टॉप नॉच multibagger बन सकता है। अब यहाँ पर हम पहले हम देखेंगे फंडामेंटल। फंडामेंटल में हम सारी की सारी चीज़ें समझेंगे, क्या क्या चेंजेस आए, क्या क्या नहीं चेंजेस हैं, और उसके बाद देखेंगे टेक्निकल चार्ट, क्योंकि ये अब एक इम्पोर्टेंट लेवल पर है और वहीं के आसपास है 168 के आसपास इम्पोर्टेंट लेवल, तो उसको हम समझेंगे अच्छी तरीके से। तो चलिए अब वक्त बर्बाद ना करते हुए शुरू करते हैं। पहले फंडामेंटल देखेंगे फिर टेक्निकल चार्ट। चलिए देखते हैं दोस्तों। तो दोस्तों 15 जुलाई को 168.65 पर क्लोजिंग दी है sh Kelkar and company ने। और मैं आपको बता दूं, पहले यहीं पर हम क्लियर कर दें एक चीज़, करती क्या है ये कंपनी। देखिए केवा नाम से ये जानी जाती है, के ई वी ए, इस नाम से ये कंपनी जानी जाती है। आप जो ड्यू परफ्यूम्स लगाते हैं ना, उसका केमिकल जो फ्रेगनेंसेस है वो ये बनाती हैं। अब आप कहें कि ये कैसे होता है, तो जो भैया जब परफ्यूम बनाया जाता है, एक कंपनी जैसे निविया है, निविया निविया ब्रांड है, ठीक है ना, परफ्यूम बनाती है, उसके अंदर जो केमिकल डलेगा, जो फ्रेगरेंस आएगी, वो कौन देगा? वो यही कंपनी देती है। इनके जैसे और भी हैं, हाँ, उनके लिए उनका टाइप किसी और के साथ है, निविया के साथ है, लेकिन इनका टाइप जो है वो बहुत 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 बड़े लेवल पर है। तो इसीलिए जो है 40 और 70 रुपए पर कोटक महिंद्रा बैंक ने हिस्सा खरीदा था इसके अंदर। उसके बाद हमको कई दिनों बाद तेज़ी देखने को मिली थी, कई दिनों तक तो ये चला ही नहीं था, मेरे पास भी थे 70 रुपए पर। तो यहाँ तो यहाँ पर बात कर रहे थे, तो ये जो फ्रेगरेंसेस बनाती हैं ये और भी ज़्यादा प्रॉफिटेबल हो सकती थी। कैसे? क्योंकि यहाँ पर जो सबसे आप जानते हैं कि जो अंदर का मटेरियल होता है किसी चीज़ का, वो इतना ज़्यादा सस्ता होता है, वो सिर्फ कंपनी दूसरी कंपनी बना रही है, लाती है, ठीक है। लेकिन जो असली पैसा कमाता है वो ब्रांड कमाता है। तो ब्रांड के पास जो है वो सबसे ज़्यादा पैसा जाता है, ना कि जो chemicals बनाते हैं उनके पास। तो वही एक चीज़ है यहाँ पर जो है ये और भी ज़्यादा यहाँ पर प्रॉफिट हो सकता है इनको, अगर ये इनके खुद के परफ्यूम आते हैं। लेकिन ये परफ्यूम chemicals ये फ्रेगनेंसेस बनाते हैं, ठीक है ना। तो इतना आपके पास यहाँ पर यहाँ पर क्लियर कर दिया है कि ये करती क्या है। अब चलिए बात करते हैं इसके फंडामेंटल की। जैसा कि कहा था chemical sector में है। मार्केट कैप देखिए, financial indicator and fundamental market cap तेईस सौ इक्या two thousand three hundred eighty one crore rupees का यहाँ पर मार्केट कैप है। अर्निंग पर शेयर देखिए 10.24 है, पी रेशियो देखिए 16.46 है, इंडस्ट्री पी देखिए 48.14 है, book value per share 67.34 rupees पर, और यहाँ पर ढाई गुना ऊपर काम कर रहा है, ठीक है।
नंबर ऑफ शेयर्स बहुत कम, one, fourteen crore thirteen lakh shares हैं मार्केट के अंदर अवेलेबल। तो यहाँ पर स्प्लिट होने के चांस है, बोनस मिलने के भी चांस है, जी हाँ बिल्कुल है। अब दस रुपये का E P S, ten point twenty four का ई पी एस जिस कंपनी का हो, जिसका मार्केट कैप तेईस पॉइंट इक्यासी करोड़ है, वो माफ़ कीजिएगा तेईस सौ इक्यासी करोड़ का मार्केट कैप है जिस कंपनी का, उसका E P S ten point twenty four है, जिसका पी रेशियो sixteen point forty six है, जो अपने इंडस्ट्री पी से लमसम लमसम बत्तीस पॉइंट का डिफरेंस है, बत्तीस पॉइंट सस्ती है इंडस्ट्री पी से, उसे आप क्या कहना चाहेंगे? एक multibagger ही कहना चाहेंगे ना। तो यही एक चीज़ है जो इसमें दिखती है Kelkar के लिए, इसीलिए लोग पागल हैं। यानी मार्केट में जो इन्वेस्टर है वो Kelkar, SH Kelkar को काफ़ी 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 ज़्यादा नीचे खरीदना चाहते हैं। हर कोई यहाँ पर गिरावट का ही इंतजार कर रहा है। अब देखते हैं क्या रिजल्ट भी इतने ही तंगड़े हैं जो कि इसमें कहा जा रहा है। जी हाँ, देखिए तीन सालों से तो कोई ग्रोथ दिखी नहीं थी, 2017 से 2019 तक कोई ग्रोथ नहीं, 1059, 1038, 1048 करोड़ रुपीस की यहाँ पर सेल्स रही है। लेकिन 2020 मार्च में यहाँ पर एक जंप देखने को मिला, अच्छा खासा जंप देखने को मिला, 1114 करोड़ की यहाँ पर नेट सेल यहाँ पर दिखी है। और फिर से यहाँ पर जो है जंप किया है नेट सेल थर्टीन थर्टीन हंड्रेड, माफ़ कीजिए, thirteen hundred twenty one crore rupees की यहाँ पर जो है नेट सेल पहुंच गई है 2021 मार्च में। तो इससे बढ़िया और क्या होगा, इससे बढ़िया और क्या बेहतर हो सकता है किसी chemical company के लिए। एबिटडा बहुत अच्छा, शानदार। हालांकि आपने एक बात गौर की होगी, लेकिन तब वो जो खर्चे हैं वो कम थे। ठीक है, ठीक है, ठीक है। अदर इनकम तेईस करोड़ छियालीस लाख के आसपास। ये इंटरेस्ट कर्ज वर्ज काट उठ के यहाँ पर जो है एक्सेप्शन आइटम लगा लोगों के। अब तक का सबसे बड़ा प्रॉफिट, ईयरली प्रॉफिट, यहाँ पर मैं ईयर ऑन ईयर का दिखा रहा हूँ, अब तक का सबसे बड़ा प्रॉफिट इन्होंने क्लॉक किया है 2021 मार्च में, 193.27 करोड़ रुपीस का यहाँ पर प्रॉफिट इन्होंने क्लॉक किया है, जो कि कभी चार सालों में कभी दिखा ही नहीं। मतलब ये पाँचवीं साल है, पिछली जो चार साल हैं उनमें कभी ऐसा प्रॉफिट दिखा ही नहीं है। 2020 में तिरपन करोड़ का प्रॉफिट था, 2019 में 114 करोड़ रुपए का, 2018 में 143 करोड़ रुपीस का प्रॉफिट, 2017 में 152 करोड़ रुपीस का प्रॉफिट। लेकिन अभी टैक्स कटा नहीं है। अब देखिए जरा टैक्स काटने के बाद फिर भी इनका जो टैक्स काटने के बाद जो है वो काफ़ी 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 ज़्यादा बेहतर है, 144.70 करोड़ रुपीस। आपके यहाँ आपकी स्क्रीन पर हाईलाइट कर रहा होगा, डार्क ब्लू से दिख रहा होगा 144.70 करोड़ रुपीस, जिसकी वजह से जो EPS 2.53 था वो बढ़कर यहाँ पर पहुंच गया 10.24 पर। तो इतना धमाकेदार जो ईपीएस में जो बढ़ोतरी हुई है उसे आप इग्नोर नहीं कर सकते। ये एक, एक बढ़िया कंपनी का साइन है और आप इसे आगे के लिए कैरी करें। अब यहाँ पर हम टेक्निकल चार्ट में देखेंगे कि भैया यहाँ पर सपोर्ट और रेजिस्टेंस कहाँ है, क्योंकि तेज़ी हो तो चुकी है लेकिन इतनी बड़ी तेज़ी भी नहीं कहेंगे, ठीक है ना। अब चलिए एक खास चीज़ देखते हैं, शेयर होल्डिंग पैटर्न अभी अपडेट नहीं हुआ है। कंपनी की जो प्रमोटर है 58.57% इस कंपनी में होल्ड करते हैं। F I Is seven point zero nine percent इस कंपनी में होल्ड करते हैं। 8.43% टू दिसंबर 2020 में करते थे। तो यहाँ पर एफ I Is की जो, जो परसेंटेज है वो यहाँ पर डाउन हुआ है 2021 मार्च के, मतलब चार महीने के अंदर अंदर दिसंबर से मार्च तक। यहाँ पर डी I Is का यहाँ पर जो परसेंट है वो यहाँ पर बढ़ा है 5.31% 2020 दिसंबर में होल्ड करते थे। अब यहाँ पर सीधा सीधा 5.63% होल्ड करते हैं 2021 मार्च के हिसाब से। और नया पैटर्न आने वाला है तो उस पर ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। 28.72% रिटेलर इस कंपनी में होल्ड करते हैं, 27.69% पहले होल्ड करते थे, यानी दिसंबर में होल्ड करते थे 2020। यहाँ पर स्टेक प्लेज है, जी हाँ मामूली सी स्टेक प्लेज है 0.04% ओनली, <laughs> बहुत छोटी सी चीज़ है। अब देखते हैं यहाँ पर कोटक यहाँ पर इसमें है या नहीं है। Kotak Mahindra, Kotak Malabar India fund 2.73, Tata mutual fund 1.17। Company तो बहुत होल्ड करती है इस कंपनी को। ब्लैक स्टोन 10% है। अरे भाई साहब, ये ब्लैक स्टोन सबसे बड़े यहाँ पर अगर देखा जाए तो सबसे बड़े यहाँ पर इन्वेस्टर हैं। 10.22% इस कंपनी में होल्ड करते हैं आफ्टर प्रमोटर। इतना तो हमारे जो डी I Is हैं उनके पास भी नहीं है। तो यहाँ पर समझ में आ गया होगा, लेकिन यहाँ पर कोटक का नाम नहीं आ रहा। कोटक ने शायद, मेरे ख्याल से कोटक ने लगता है शायद शेयर बेचे थे। चलिए जो भी है ठीक है। चलिए अब देखते हैं चार्ट। तो दोस्तों ये इंटरडे का चार्ट है आपके सामने, sh Kelkar 180 190 के लेवल पर ये जो है स्टॉक अपना था, नीचे गिर गया। एमएसीडी कह रहा है कि हाँ भैया जनरेट तो है सेल सिग्नल, लेकिन इतना आ, मतलब स्ट्रॉन्ग नहीं है। चलिए अब अपने मेन चार्ट पर बात करते हैं। ये तो इंटरडे का चार्ट हो गया कल का, उस पर ही बात कर रहे थे। यहाँ पर भी जो है सेलिंग घट रही है लगातार, यहाँ पर सेलिंग कम हो रही है, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अगर हम बात करें इसका, इसकी अगर हम बात करें, माफ़ कीजिएगा, जो है इस कंपनी में जो है ये लीजिए, तो ये उस लेवल पर ही है जहां पर ब्रेकआउट जो है वो कभी भी मिल सकता है। तो ध्यान रखिएगा ये ब्रेकआउट के लेवल पर ही हैं भैया जी। ये, ये जो भाई साहब हैं sh Kelkar, वो ब्रेकआउट के लेवल पर हैं। तो यहाँ ध्यान रखिएगा, या तो ये नीचे जाएंगे भाई साहब अच्छे तरीके से 168 का लेवल तोड़कर नीचे की ओर, तो नीचे की ओर मूव देंगे, और या तो यहाँ से सपोर्ट लेकर ऊपर निकल गए तो यहाँ पर आपको ब्रेकआउट मिल जाएगा यहाँ से, और एक यहाँ से तंगड़ा मूव जो है वो आपको मिल सकता है। ये कौन सा लेवल है? ये 172 के ऊपर निकलने की बात है, 171, 171, 172 के ऊपर क्लोजिंग की बात मैं कर रहा हूँ। क्लोजिंग अगर दे जाता है तो यहाँ पर जो है ब्रेकआउट की स्थिति यहाँ पर हो सकती है, होगी। और यहाँ से जो भी मूवमेंट देगा वो तेज मूवमेंट देगा, छोटा मोटा मूवमेंट नहीं देने वाला। चलिए, उम्मीद है आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा। तो आपको ध्यान रखना है कि 168 का लेवल ये स्टॉक वहाँ तक आ चुका है। ये जहाँ पर यहाँ पर, अ, सपोर्ट लेने की बात जो हम पहले भी करते थे वो अब भी कर रहे हैं। ज़्यादा यहाँ पर जो है यहाँ पर गिरावट आ चुकी है, 190 के लेवल से 188 के लेवल से जो है वो यहाँ पर गिर चुका है ये स्टॉक। तो अब जो है अब ध्यान रखिएगा इन लेवल पर 168 के अगर नीचे क्लोजिंग दे और दो दिन अगर, यानी आज फ्राइडे का दिन है, अगर आज के दिन अगर क्लोजिंग दे, दे जाता है, ये नीचे 168 के क्लोजिंग दे जाता है, तो अब मंडे को भी ध्यान रखिएगा कि ये 168 के नीचे अगर क्लोज होता है तो यहाँ पर बाइंग मत करिएगा, नई बाइंग तो बिल्कुल मत करिएगा। और जो पुराने होल्ड कर रहे हैं तो वो यहाँ पर अपने अपना जो, जो कुछ प्रॉफिट है, अगर पास का स्टॉक पास का है तो उसमें जो है आप निकलने की सोचिएगा अगर ये लेवल 168 का टूटता है तो। वैसे तो निकलने की बात नहीं है, हो क्या सकता है यहाँ पर बताऊँ, स्ट्रेटजी क्या होती है, जैसे जो बड़े-बड़े ट्रेडर होते हैं उनका क्या होता है, जब कोई सपोर्ट लेवल टूटता है तो वहाँ पर क्या है अपनी आधी पोजीशन जो है वो हटा देते हैं ताकि नीचे जो है नीचे बाइंग करने के लिए रहे। तो वैसा कुछ यहाँ पर अ-, अगर आप करना चाहें तो कर लीजिए, अगर आपके पास होल्ड करने की क्षमता है तो इसे होल्ड रखिए, नीचे आए तो खरीदेगा। लेकिन इस स्टॉक से मेरी एक राय रहेगी, इस स्टॉक से निकलने की ज़रूरत नहीं है, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर लेवल जो है वो बनते बिगड़ते रहते हैं, ठीक है ना। तेज़ी अच्छी खासी हो चुकी है, नीचे मिलेगा तो नीचे और लेने की सोचिएगा। अच्छी कंपनी है, अच्छा खासा रिटर्न आपको कमा के दे सकती है।
तो उम्मीद है आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा। अगर कुछ समझ में नहीं आता तो आप प्लीज़ यहाँ पर कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, आपके आंसर मिल जाएंगे। अगर मैंने कुछ गलती कर दी है बताने में, कुछ छूट गया है, कुछ गलती कर दी है मैंने नहीं बताया सही, तो आप प्लीज़ उसके बारे में कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को करिएगा सब्सक्राइब, प्लस बेल आइकन दबाइएगा ताकि आपको नए नए नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिलते रहें। तो अब दीजिए मुझे इजाज़त, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। दोस्तों।